HRI, क्या है HRI? HRI के अंदर अपने इडिमिशन के से लिख सकते हैं? उसका इंट्र्वी प्रोसिक्सर क्या होता है? इंट्र्वी के अंदर के से कुष्ण पुछे आ सकते हैं? ये सारे कुष्णों के जवाप आज आपको इस वीडियो के अंदर दिलेगा. तो IITs और ISAS की तरह ही HRI भी एक ऐसा इंस्टिटूट है जो फुली डेडिकेट है रिसर्च इन मैथेमेटिक्स एंड फिजिक्स. अगर एरिया इन फिजिक्स के बारे में बात किया जाए कि कौन-कौन से टोपिक्स के उपर वहाँ पर रिसर्च होती है तो उनके अंदर शामिल है अपना कंडेस्ट मेटर फिजिक्स, एस्ट्रो फिजिक्स, इस्ट्रिंग थिओरी, कौन्टम इनफरमेशन, और पार्टिकल फिजिक्स. अगर आपकी रेंग, जेस्ट एग्जामिनेशन के अंदर 205 से अबू है, तो आप HRI के लिए अपलाई कर सकते हैं, एप्लिकेशन फोर्म आपको कैसे फिल करना है उसके बारे में बात करते हैं, तो एप्लिकेशन फोर्म कोई एक स्पेसिफिक एप्लिकेशन फोर्म नहीं ह क्योंकि इनका वेबसाइट के उपर आपको कुछ ऐसा नहीं मिलेगा, तो एप्लिकेशन आप कैसे करेंगे, तो एप्लिकेशन करने के लिए आपको करना यह होगा कि उनकी एक ओफिशल वेबसाइट के उपर नहीं जाके, आपको उनको डिरेटली मेल करना है, तो मेल कि उसके अंदर आने वाली email आईडिया आपको वहाँ पर लिखनी है, थर्ड वनी है कि आपको आपने contact number वहाँ पर देने होंगे, और तो फॉर्ट वनी कि जेस्ट के अंदर आपका score कितना रहा है, और specific चीज आपको यह रखनी है, कि उसके साथ जो attach file करनी है, वो attach file होनी च आपको score card की, तो आपका score card वहाँ पर आपको attach करना है, और यह mail आपको उनको send कर देनी है, तो mail send करने के 15 या 20 दिन के बाद ही आपको message आजाएगा, कि आपकी interview procedure का date वगरा क्या होगा, और अगर आपके पास ऐसा नहीं आता है, क्योंकि मेरे case के अंदर ऐसा ही हुआ था, कि मेरे को कोई सा भी notification नहीं आया था mail के उपर, और लेकिन अगर उसके HRI के अगर website के उपर आप जाएंगे, चेक करते रहेंगे, तो आपको वहाँ पे एक PDF मिलेगी, जिसके अंदर आपके schedule लिखे वे होंगे, तो वहाँ से मेरे को पता चला, फिर मैंने उनको वापस inquiry के लि मोर्निंग के, I think 10 a.m. के आसपास, और उसके अंदर पेनल के उपर तीन टीचर थे, तीन physics के प्रोफेसर थे, तो उन प्रोफेसर ने सबसे पहले मेरा introduction लिया, और introduction लेने के बाद में मुझसे पूछा कि आपने अपनी graduation के अंदर कौन-कौन से subject पढ़े हैं, या फिर physics के अ पढ़ा है, तो मैंने उनको बता दिया कि मैंने quantum mechanics पढ़ी है, classical mechanics पढ़ी है, nuclear mechanics पढ़ी है, और उसके अलावा, क्या पढ़ा है, तो ये सारे topics मैंने उनको बता दिये, आपने जो पढ़े हैं, आपको वो बताने हैं, उसके बाद उन्होंने start कर दिया था मेर से सवाल पूछ देते वे उन्होंने quantum mechanics से ही मुझसे graph हो जा था तो उन्होंने एक potential का मेर को function दिया था जो potential का function आप देख सकते हैं screen के उपर ये function रहेगा तो इस function के अंदर उन्होंने बताया कि मेर को कि आप इस square hyperbolic x का graph कैसे plot करेंगे तो इस function को आपको plot करना है तो मैंने बता दिया कि short integer equation के through open wave function निकाल सकते हैं third one thing जो उन्होंने पुछी थी मेर से इसके अंदर कि आप इस function के अंदर अगर mass को change करते हैं या फिर mass को vary करते हैं तो उसके अंदर क्या effect आएगा wave function के उपर तो यह सारी चीज़ें आप से quantum mechanics के अंदर पुछी जा सकती है तो उसके देन मेर से पुछा गया था classical mechanics के अंदर classical mechanics के अंदर मेर से जो चीज पुछी गई थी वो पुछी गई थी lagran से related तो lagran engine अगर आपने पढ़ा नहीं है तो आप उसको पढ़ लेना क्योंकि उन professors का ज्यादा main target मेर साथ यही रहा था कि उन्होंने classical और quantum mechanics को ज्यादा focus किया था तो उन दोनों से related मेर से question पुछा गये थे तो classical से जो मेर को question पुछा गया था वो पुछा गया था कि आपको एक lagran engine दे दिया गया है और उसको आद में आपको निकालना है कि उसके अंदर canonical momentum क्या होगा तो canonical momentum निकालना आपको आना चाहिए उसके बाद में आपसे यह भी पुछा जा सकता है कि आपको इसके लिए equation of motion बताना है तो equation of motion आप कैसे निकालेंगे ये सारी चीज़े भी आपको आनी चाहिए third one thing आपसे ये पूछ सकते हैं कि इस lagrangian से आप Hamiltonian कैसे बना सकते हैं तो Hamiltonian form बे आपको बनाना आना चाहिए तो these were the sum of questions मैंसे इन दो topic के अंदर ही deep के अंदर चीज़े पूछी गई थी जिसके अंदर things varies कराये गई थी time change कराये जाता था और उसके बाद में ये किस से related है ये सारी चीज़े पूछी जाती थी तो इस तरह से मेरा interview experience रहा मेरा interview लगबग 40 minute के आसपास चला था और 40 minute के अंदर ही मैं इसको खेंज दिया था लगबग बहुत सारा लंबा लंबा अराम से उनको समझाते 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 40 minute मैंने भिधा दिये थे तो इस तरह से मेरा interview experience रहा इन फीचर हम एसी और वीडियो लाते रहेंगे जिसके अंदर आइजस के interview और IISC के interview के बारे में भी आपसे बाते होती रहेगी तो उनकी बारे में भी अगर आपको जानकरी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर मेरे से कुछ परस्नली चीजे पूछनी है तो आप मेरे चैनल के ऊपर मेरे को में सब्सक्राइब कर सकते हैं अब तक के लिए धन्यवाद